परशान्त नील के साथ शाहरुख खान की अगली फिल्म की हुई एनॉंसमेंट फिर एक बार साउथ की मूवी में किंखान एक्शन करते नज़राएंगे लेकिं दोस्तों से पहले आप सब को बता दू कि पठान और जवान के साथ बॉक्स ओफिस पर धमाल मचाने के बाद अब किंखान अपनी अपकमिंग फिल्म डंकी को लेकर काफी ज़्यादा चर्चा में है क्योंकि उनके डंकी फिल्म सलार से टकराने वाली है जिसका डायेक्टर खुद परशानत नील है जो शाहरुक खान के साथ अगली प्रजेक्ट कर सकते हैं मीडिया रिपोर्स के अनुसार परशानत नील और शाहरुक खान दोनों की एक मीटिंग हुई वैसे विदोर्स तो शाहरुक खान का एक्शन हमने दो फिल्मों में देख लिया पठान और जवान अगर किंग खान परशानत नील के साथ एक्शन फिल्म करते हैं तो दुनिया के सबसे बहतरीन एक्टर बन जाएंगे वो भी एक्शन किंग के नाम से जाने जाने लगेंगे वैसे भी आप रुवैंस के बादशा किंग आफ एक्शन बन चुके हैं शाहरुक खान की डंकी 21 दिसंबर उस सिनमाखरों में लग रही है जो सलार से एक दिन पहले होगी ओपनिंग डे कलेक्शन काफ़ी अच्छा कर सकती है डेल सो कुरोर के आसपास तो पहुंची सकती है फिल्म डंकी की नई रिलीज डेट को लेकर लोगों का कहना है यह शाहरुक खान का मास्टर फ्लान है जो सलार जैसी फिल्म को पटकनी देने के लिए अपनी गेम खेल रही है राजकुमार हिरानी और शाहरुक खान से टकर लेना कोई आम बात नहीं है अगर परशांत नील और परभास को जीतना है तो उन्हें और दम लगाना होगा फिरहाल तो राजकुमार हिरानी और शाहरुक खान की डंकी का पल्ला ज्यादा भाली लग रहा है आपको क्या लगता है दोस्तों खेड दोस्तों क्या आप परशांत नील की फिल्म में शाहरुक खान को देखना पसंद करेंगे या नहीं दोस्तों कमेंड में हमें बताएं और अगर आप भी शाहरुखान के फैन हैं तो सिनमा कवर को सब्सक्राइब जरूर करें